यो, what's up guys, कैसे आप सुभी लोग, welcome back to another gameplay video, तो guys आज हम लोग दुबार से के लिए चुआ रहे हैं GDF5, तो जैसा कि आप सुभी लोग को याद होगा, कि last episode में मैंने Los Santos के एक बहुत बड़े luxury mention, मेनी मदराजो के घर से 5 luxury cars चुरा ली थी, पर वो सारी गाड़िया हमने अपन western के लिए चुराए थी, क्योंकि time आ चुका है, अपना real dream पूरा करने का, और वो सपना है, एक movie producer बनना, और आली शान जिंदगी जीना, क्योंकि आर आप लोग को याद होगा, कि Michael की family भी Michael को इसलिए छोड़ कर गई थी, क्योंकि पूरे time अपनी police से, military से, terrorist से, और अलग- gang से fight चलते रहती थी, जिस वैसे Michael को, और साथ ही Michael की family को बहुत जादा खत्रा था, बढ़ा यार, आज से हम लोग ये सब कुछ चोड़ने वाले है, मतलिब कि गाड़ियां चुराना, bank में चूरिया करना, सब कुछ, आज से सारे गलत काम बन, last time हम आपने वो गाड़ी चु आज से अपना main काम है, ये एक movie producer बनना, क्योंकि यार, इसके अंदर बहुत ज़्यादा पैसा भी है, और एक luxury feel भी आएगी यार, बाकी हाँ, Michael ने तो अपनी family को भी call करके बोल दिया कि अब वो एक movie producer बनने वाला है, और ये बात सुनकर वो काफी ज़्यादा खुश तो है बट उससे ज़्यादा वो लोग शोक हैं, क्योंकि एक इतना बड़ा gangster criminal movie producer कैसे बन सकता है, तना अच्छा काम कैसे कर सकता है, और शायद से वो लोग ये बात सुनने के बाद घर पे Michael के साथ रहने वापिस आ जाएं, और वैसे हाँ, मैं आप लोग को बता दू कि last time हम जाजों के घर से, क्योंकि यार जो movie producer है, Devin Weston, उसने उस movie में बहुत जादा पैसा लगा हुआ है, तो हो कह रहा था कि तुम मुझे इतना पैसा लाकर दे दो, पड़ यार अपने पास इस टाइम पर bank में $0 है, तो मैंने साफ बोला भाई हमें movie चाहिए, बट पैसा नहीं ह तो मैंने बहुत है, तो मैंने उसे दे दिया है, बट मुवी उसने अभी तक मेरे नाम नहीं करी, मुझे जाना है, उसकी assistant Molly से मिलने, वो शायद से में film दे देगी, और हम लोग एक movie producer बन जाएंगे, वैसे, main काम तो है सब कुछ, Solomon, uncle ने करवाया है, उनसे भी मिलने चलना ह सबसे बहले तो मेरा हसकी, okay, मैं काफी देर से इसी को ढूंड रहा हूँ, उपर नीचे करके, मैं कहाँ चला गया, यह यहाँ पर बैटके, अराम से सो रहा है, चलो भी सोने देते हैं, इससे डिस्ट अपनी करना, वरना तो यह पूरा दिन टीवी देखते रहता है, अपनी सारी गाड़िया नीचे खड़े है, वैसे इस ताइम पर मैं फ्री बैटा हूँ, अराम से उपर बैटके, सारी मैं रीड कर रहा था, बैनी ने बोला, काफी सारी हमें, लंबोग नी चीह होगी, फरारी चीह, बुगाटी चीह है, पर अपना नया वाला जो शोरूम हम लोग गाड़ी एक सेकेंड यार, इसको इससे में साफ कर भाई, और गंदी हो जाएगी मेरे साफ से तो, वैसे गाई सार, मैं एक चीज़ मैंने कल नोटिस नीच, वेट, यहाँ पर मेरे लिमोसिन थी ना, यार यहाँ पर मुझे सिक्योरिटी लगानी पड़ेगी, दो गाड़ि कैसे गाईब होगी, यार, सची में बहुत जादा महेंगी कार है, दो कार गाईब होगी, वो भी घर में से ही, कोई बात नी चलो, मैं अपनी सारी गाड़िया ना, कहीं ओर ले जाके खड़ी करूँगा, तीनो महेंगी महेंगी सूपर कार्स बची वी है, इसको लेकर चलें है भाई, पता नी क्या, ओ वेट, भाई साब, होल्डन रोल्स रोइस, चलो कोई नी इसको अपना जाने देते हैं, फटा फट से गाईज, सबसे पहले हम लोग चलते हैं, आइफोन स्टोर पे, और वहां से चलकर एक नया मोबाईल खरीते हैं पहले, ओके गाईज, लेट्स खर गिफ्ट करा, और हमने यार लास्ट टाइम उसी की गाड़ें चुडा ली, खैर वो सब बाते चोड़ो भी मुझे न, जल्दी से सोलो मोन से मिलने के लिए जाना है, और आईफ्रूड स्टोर यार, यहीं कहीं पर तो था, जहां था, ओके, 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 पीछे रहा गया खरीदना है, जो फोन माइकल के पास पहले था न, जो खो गया था, सेम वही फोन मैं यहां से खरीद के जाने वाला हूं, क्योंकि मैं नहीं चाहता भाई कि और कोई घटिया फोन में लेलू, शस्ते के चकर में, और फोन तुबारा से हमारा बैंक अकाउंट है कर वादे, व तो यही फोन है, जल्दी से हां से, आपणे में और वही पराना वोन पूरन परसे कर ले न, जो कि मैचल काफी टाइम पहले से यूस करता रहा है, नहीं मतलब वह वाला फोन है, मिलेगा, वह वाला फोन मिलेगा, भो तो को गया न, वटा न, जो भी रिख और जो यह आँग जो अपनी मूवी है, माइकल प्रोड्यूसर बन रहा है, उसकी मूवी है, तो भाई इन सब चीज़ों का मैं ध्यान रखना होगा, चल कर देखते हैं, आकर मूवी पे कितना काम कम्प्लीट हो चुका है, उसने बोला था, लिबर्टी में थोड़ा पो शूट बाकी है, बाकी मूवी है, वो ओल्मोस पूरी कम्प्लीट है, बाकी है, लेफ्ट साइड में देखो, कितनी जादा बड़ी है गाड़ी खड़ी है, बिल्कुल भुगाटी चासी लग रही है, वैसे आया रभी वो सब छोड़ो, अब भी हमें फालती काम नी, अपना डीलर्शिप जो है, उ वेट, सौरी, अभी अभी गुसे में आना, वैसे भी मेरे पास जितनी भी गंस थी ना, वो सारी की सारी मैंने घर पर रख दिया, मतलब कि भी लड़ाई का पंगा ही है, अगर लड़ाई होगी तो मैं वहाँ से भाग जाओंगा, मेरे को लड़ना है ही नहीं, बैसे बातों यार जल्दी क्या कर रहा है भाई, फोन में लगा पड़ा यार ये बेंदा, बेटे इंस्ताग्राम रील बना के मारूँ हाँ, एक सेकिंड रुख जाओ, यार तुमारा हमेशा का रहा है, क्या दिक्कत होगी हाटा इसको, की ऐसी की तैसी, होली से, मुझे मुझे मुका मार और उटोमेटिकली खुल चुका है, चलो यार, फटा फट से हम लोग अपनी गाड़ी को अंतर लेकर चलते हैं, यहां पर कुई लग रहा है, एलियन वाली मूवी भी शूट हो रही है, हमेशा भाई भीड लगे रहा थे इधर जो भी काव, चलो कोई नहीं, अभी हम लोग अभी हमें रिस्पेक्ट मिलने वाले यहां पर बहुत ज्यादा, एक काम करता हूं, अपनी गाड़ी को मैं यहीं पर खड़ी कर दे, वहां तो है वैसे वहां पर ले जाने के या जुरू है, अपनी गाड़ी को यहीं पर अराम से पार कर देते हैं, और अभी जल्ली से चलत है, एक काड़ करी कोरा हम उनकोते ही थे संतिमेंटल फगव मिली टी नहीं है को यहां पर इनकोते ही है video, मैं खड़ा को नहीं है के बदेखने के दोके छ नि पतर लिग अशल्वी प्सकृ मुवी तोडी प्रोडिूसर वाली फील आरही है यही पार्टी शुरू होगी लेट्स को गाइस अब आने वाले हमाज आसली मैंडा को कॉल करके बोल दिया कि जो पनी मुवी है वो पूरी को चुकी है और यह चाहता है कि मुवी रिलीस होने से पहले पूरी की पूरी फैमिली एक साथ तेटर में बैट के अकेले उस मुवी को देखे तो अभी ना गाइस मैं तेटर तो जाओंगा लेकिन अभी सीन मुवी है ना वो में पूरी को पूरी जो फाइल वो इस टाइम पर अपने पास नहीं है वो भी बन कर आने है थोड़ी दिर में आए कि सोलोमोन कह रहा है कि मुश्किल से थोड़ा सा टाम लगीगा थेटर भी अपना है पुरा का पुरा तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं अ साथ के साथ अपना डीलेशिफ वाला काम भी चलता रहेगा तो उस पर भी में ध्यान दे रहा है बठा यार अभी अभी मुझे याद आया मुझे सुबहे सुबहें बिग माफे के भाई का कॉल आया था और उसने मुझे अपने पास मिलने के लिए बुलाया था ट्रावर कर मालिक बन चुका भाई पूरा जैसे पहले उसकी बात्चीत थी ना सेम उससे ज़्यादा बात्चीत आगी है क्योंकि अभी अलूबियो डगन बॉस दोनों लोग मारे जा चुके हैं तो उसके पास कायो पैरी को आइलेंड भी आग गया है बट लोस सेंटोस अभी भी हमारा रहेगा बट चल कर देखते हैं आकिरकार क्या सीन है वह में किसले मिलने के लिए बुला रहा है कोई दुबारा से लड़ाई वड़ा या फिर किसी को मरवाना तो भाई मैं उसके साफ मना करतूंगा कि मैं आप तेरे लिए काम नहीं करने वाला वैसे आप लोगों ने चीज से निकली है और वापिस वह अंदर जा चुकी है और अभी लोसेंटोस काफी ज़्यादा बढ़िया लग रहा है फिलाल हाँ जल्दी से हम लोग पहुस्टे हैं पहले बिग माफिय के भाई के पास देखते हैं क्या सीन है ओकी गाइस लेट्स को तो अभी फिलाल में अपनी मास तो धूपनी के लिए है पट यहां पर इतना डेंजरिस मोसम हो रहा है ऐसा लग रहा कि बस अभी धूड़ी दिर में थंडर स्टॉम आने वाला है यहां पर इस वाले कट से मुझे अपनी गाड़ी को लेफ्ट मोड ने और गूगल मैप्स दिखा रहा है कि आगे वाले चुपके रहा है अभी छुपके रहने की काज़र होते हैं राज करना चीए से तो वो दिखो भाई कैसी से जगह पर इसने मिलने के लिए उला है कोई स्कैम तो नहीं करने वाला है हमारे साथ एक मिनट रुक जाओ मैं आराम से आगे बढ़ूंगा क्योंकि मुझे ना सामने की तरफ में कुछ security guards और कुछ terrorist टाइप बंदे भी नजर आ रहे हैं शाथ से इसकी security होगी यारे हां यह थोड़े वो जाने पर चाने लोग लग रहे हैं हेलो गाइस क्या हो गया भाई यहां पर एक सेकिन इतनी security की कैच और रहत है वेट मैं अभी चलता हूं इनसे बात करता हूं इनको बताता हूं मैं उसका special दोस्त हूं और इसने खुद मेरे को यहां पे मिलने के लिए बुलाया है वाकि मोसम को देखो भाई क्या ही हो रहा है यह बारिश के उज़र से पनी पूरी गाड़ी गंदी हो चुकिया भाई ओ सॉरी सॉरी नहीं नहीं इतनी भी जादा डेंजरस निये कार इसका साउंड इतना डेंजरस है ना सामने वाला बंदा भाई काप जाए मलब भी तो बारिश हो रही है इसने उतना क्लियरली सब्सक्राइब कोई विश्वास करेंगा इस घर में रहने वाले बंदे के पास छे रेंज रोवर है वह स्पेशल एडिशन हम लोग इपनी गाड़ी को यहीं पर खड़े कर देते हैं यह वाला पेड़ कितना जादा बढ़िया लग रहा है ना काफी जादा बढ़िया बना नहीं है बढ़ हां बिग माफिय के भाई ने बुलाया तो कोई ना कोई तो इंपोर्टेंट काम हो गई तो यहां पे इसने चोटा सा एरिया योगा शुका करने के लिए बना रखा है इस साइड में कुछ डंबल्स भी पड़े हैं और यह जोगा कितनी चाता साफ लग रही क्या ओकी गाईस तो भी मेरी बिग माफिय के भाई से बात हो चुकी है और यार सची में इसने तो कुछ जादा ही इंपोर्टेंट काम से हमें यहां पर मिलने के लिए बुला है सबसे पहले तो यह देखो इसने यहां पर आकर कुछ नए दोस्त बना लिए और उनके साथ ब पता है अब यह हमें क्या ही देना चाहता है बढ़ाए यार एक बारी ना पहले हम लोग चलकर अंडरवाटर माफिया से भी मिल लेते हैं क्योंकि यार काफी जादा टाइम हो गया उससे मिले वे यहां पर एक और चोटा सा रूम है और यह देखो इस चोटे से रूम में चो सोने देते हैं बाकी यह बिग माफिया का भाई कहां पर चला गया मैं तो इसे ढूंड रहा हूँ अभी तक अंदर अपना बैठके टीवी देख रहा था पर अभी नजर भी नहीं आ रहा कहां पर चला गया तहीं ओर जाने का तो प्लान नहीं है अपना अंदर इस वाले पढ़ाने में जरूर हेल्प करेंगे लेकिन यार यह भी हमसे एक रिक्वेस्ट मांग रहा है कि जो भी हम डिलर्शिप से में जो भी हम लोग अपने शोरूम से कमाएंगे ना उसका 10% यह लेगा जिंदगी भर के लिए चलो कोई दिकत की बात नहीं ठीक है इसने आर हमें जो डाइमंड्स ते हैं यह अराउंड 200 मिलियन डॉलर्स के हैं अब उपने उपर डिपेंड करता है कि हम लोग इसे कहां पर जाकर बेच रहे हैं थोड़ी अच्छी कंट्री में बेचेंगे तो और भी जादा यह महंगे बिख सकते हैं फिलाल महां पर यह कहां हो है मैं लटक रहा है वहां से पूच जैसा ठीक है यार फिलाल जल्दी से हम लोग गाड़ी में बैठते हैं यार कसम से एक बात तो मानने पड़ेगी बिग माफ्य काफी बढ़िया बंद है तुरंत पैसे निकाल कर देती था अगर इसके पास होते हैं तो अभी इसने डामेंड्स क्योंकि इसे मालूम था हमारा बैंक बैलेंस पूरा खाली हो चुका है और हमें सपोर्ट के लिए कुछ ना कुछ तो चाहिए क्योंकि हमारा इतना बड़ा शोरूम है उसमें कार्स होगरा लानी है काफी टाइम से यही सोच रहा था कि यार बैनी ने लिस्ट तो भेज दिय बढ़ा अभी आ चुका है हम लोग अपने शोरूम में गाड़ियां भी अच्छे से भड़ सकते हैं तो चलो गाइस अभी ना फड़ावट से में लोग अपनी लंबोग नी उरुस लेकर निकल लेते हैं सीधा लॉसांटोस के लिए पहले मैं सूच रहा था कि आर गाड़ि चुका हूं एक काम करता हूं यहां से ना सबसे पहले तो मैं अपनी गाड़ी वॉस्ट करवा ले था हूं क्योंकि पहले तो यह बारिश होई फिर सारी मिट्टी चिपक गई बर अभी वो जो सूख गही है ना उसके बाद ऐसा लग रहा है कि मैं कोई बहुत जादा खतरना आप ओफ रोड ट्रिप से आ रहा है उस गाड़ी को लेकर तो हां लगे हां तो हम लोग यहीं से वोश्ट करवा ले थे हैं ज्यादा टाइम नहीं लगेगा 15 डॉलर्स में अपनी गाड़ी सिर्फ उसे पांच सेकिंड के अंदर पूरी चमक के नहीं हो जाएगी लेट्स को तो यहां पर सबसे पहले अपनी गाड़ी को एकदम पानी से पूरा जितना गंद है वो सारा निकाला चाएगा एक एक प्रोसेस यहां पर भाई प्रॉपर होता भाई काश यार यह जो चीज है भाई जल्दी इंडिया में भी आया फिर काफी जदा मजा है का भाई क्यों च पे स्टीम देखे खोड़ा ब्लॉर लॉर मार के सुखा दिया जाएगा और अब देखना भाई पूरी नहीं लुक हो गया काड़ी की सिफ और सिफ पांच मिनट में पांच मिनट भी नियार दस सकीन लगे हैं लेट्स को अभी हम लोग निकलते हैं सीधा थ्वेटर के लिए जहां पर मायकल की family एंड सोलो मौन वो film लेकर आने वाला है और भी काफी सारे बंदें माँ पर आने वाले हैं जोकि हो और सोलो मौन के कि वो कहारे कि जो अपनी मुवी है ना वो फाइनल पूरी एडिटो के लिबर्टी सिटी से आनी है मतलब की देखो ओन-laiyn में लोग ले सकते हैं बड सीन कहार कि जो मुवीज वगरा होते हैं इसके लीक ओने के बहुत ज़दा चांसे होते हैं इसलिए वो ऑफ-लाइन ही कोई तो बंदा लेकर आएगा सोलो मोन का फिर वो यहां पर पोचेगा देन हम लोग अंदर जाकर अंदर अपनी मूवी देखेंगे बढ़ा उससे पहले हम लोग चलते हैं थेटर में माइकल की फैमली यहां पर अभी तक नहीं पोची है उन्हें भी शाद आने में थोड़ा अब हो 10-15 मिनट लग जाएंगे जब तक हम लोग अंदर चलके बैठते हैं थेटर में और देखते हैं कि अभी कौन सी मूवी यहां पर लगी है हमें को यहां पर मना नहीं करने वाला ठीक है यहां पर फुल फुल चोण में एकदम बिन टिकेट के हम लोग घुस चुके हैं मैं अकेले अंदर आगया हूँ शाद से भी कोई भी मूवी का टाइम नहीं है थोड़ा ना पहले बाहर चलके ने एक पर ही टाइम वाइम देखकर आता हूँ उसके बाद हम लोग अंदर आएंगे कोन सी मूवी कितने बज़े यहां पर चलने वाली है वही मैं कौन यार कौन सी मूवी कितने बज़े की है फिर उसके बाद टिकेट लेंगे पता चला टिकेट ले लिए और माइकल की फैमिली लेट होगी फिर मूवी भी मिस हो जाएगी और काम भी खराब हो जाएगा तो गाइस देखो अभी ना फिलाल माइकल की फैमिली यहां पर हमसे मिलने के बट अपने पास बिल्कुल भी पैसा नहीं इस टाइम मुझे एक बार इपने बैंक अकाउंट में देखना पड़ेगा कितना पैसा हमारे पास कितना टोटल बैलेंस है सिर्फ उसे 1000 डॉलर्स बच्चे कुछे पैसों से मैंने मोबाइल ले लिया था यार कोई बात नहीं आज एक बार यह उनसे कॉल करके पूस्ता हूं आखिरकार यह लोग कहां पे रह गए हैं बाई इतनी जादा देर हो एक सेगिंद यह लोग को ने वैन लेकर आजे मुझे पकड़ने के लिए और यह दोनों बांसर्स ने मुझे पकड़कर अपनी गाड़ी में डाल दिया है लो तो गाईस अभी ना फिलाल इन दोनों लोगों ने मुझे किड्नाप करकर इस वैन के अंदर लाकर बिठा दिया है और अभी बतानी यह लोग अपनी वैन चलाकर मुझे कहां पर लेकर जाने वाले हैं लो भाईस आप अभी मैं कसम से बहुत बुरी तरह फस चुका हूं मु बुरी तरह फस चुके हैं क्योंकि मेरे पास एक भी वैपन यानि एक भी गन नहीं है मैंने सारी गन घर पर रख दी वरना तो मैं इन दोनों लोग का ना इन दोनों का क्या इन चारों लोग का मूँ तो डालता भाईस आप पता नहीं अब यह लोग मुझे कहां पर लेकर ज बिर गया है या फिर लोगों ने चीन के अपने पास रख लिया वह ब्रीफ केस अभी अपने पास नहीं है यार क्या ही गंदी तरह हम लोग फस चुके हैं इनके ट्राप में तो ओके गाईस अभी ना इन लोगों ने मुझे किसी बहुती डेंचरस से सीक्रेट बंकर के में भ्योश कर देता और उसके बाद जब मुझे दुबारा होश आया तो मैं सीधा यहां परता और एक सेकिंड यह अपना लिबर्टी वाला फ्रेंड इसने हमें किट्नाप करवाया वह भी मिनी मदराजों के साथ मिलके भाई यह लोग क्या करना चाहते कसम से मुझे कोई इडिया नहीं है बठा जिस तरीके से लोग मेर से मिलने आया है मुझे बिलकुल भी सही नहीं लग रहा है मुझे तो लग रहा है यह मर गया है वट अभी रेंच लेकर शायद मुझे मारने के लिए तो गाइस तेखो अभी नाम लोग बहुत पुरी तरह फस्च चुके हैं क्योंकि मेली मतरासों को और अपने लिबर्टी वाले फ्रेंड को बहुत बड़ी गलत फैमी हो गई है आप लोग को याद होगा कि जब यह डगन बॉस की पार्टी में आता उस बड़ी वाले बिल्डिंग में तो हमने वहाँ पे डगन बॉस को मरवाने के लिए उस लाल भी इन लोगों ने मुझे बहुत गंदी तरह मारना शुरू कर दिया है वो भी अलग-अलग वेपन्स लाकर यह लोग यहां पे मुझे टॉर्चर कर रहे हैं बहुत गंदी तरह और साती मिनी मतरासों कह रहा है कि भाई मैंने तुम्हें इतना बड़ा मेंशन दिया औ वो गाड़ें मैंने अपने लेली चुराई थी बठा चोरी तो हम नहीं करी थी और मुझे नहीं लगता कि अभी यह लोग मुझे छोड़ने वाले हैं मैं कुछ कर भी नहीं सकता क्योंकि मेरे पास कोई भी वेपन्स नहीं है और मैं किस जगा पे बंदू हूँ मुझे कोई हातों से नहीं डगण बोस और एल रूबियो की हातों से मरवाएंगे इसका मतलब वो दोनों लोग अभी भी जिंदा है वो बिल्डिंग ब्लास से बच कर वो लोग निकल गई थे वहां से भाई अभी न मुझे कुछ भी कर करना यहां से निकलना होगा वैसे एक बात अच् पर पैर है और फिर हात वात पे तो बुलिट मेरे बजाई सकते हैं मैं काम करता हूँ इनके आगे न ऐसे एक्टिंग ये नहीं करता हूँ कि मैं यहां से मतलब कि इनके आगे उल्टी सीदी एक्टिंग करता हूँ था कि इनको लगे कि भाई इस बंदे को थोड़े बहुत भाई ये काफी ज़्यादा डेंजरस है, एम एक बार इन्होंने मेरे उपड़ से हटा लिया ना, तो काम एकदम मस्त हो जाएगा, फिलाल यहां पर एक सेकेंड, तो ये देखो गाईस, अभी ना मैंने अपने हाथ में ये रेंच ले लिया है, उमीद है उसको नहीं दिखा हो होगे ने, तुमने अगर मुझे मारा तो मेनी मदराजा तू मेनी छोड़ेगा, और अभी टाइम आ चुका यहां पर असली ताकत दिखाने का मार कैसे रहे बे, मना करके गहना है, वो फिलाला, अभी मुझे यहां से AK47 मिल चुकी है, भले इसके अंदर आमो थोड़ी बहु इसको भी मैने मार डाला है, और वो-वो देखो, हो सामने से मेरे को मारने की कोशिश करा है वो अभी मैं इसके एक बचाता हूँ, भाइ इसको तो मैने डाउन कर दिया बट वहां पर से आगे बढ़ना होगा तो यार यहां पर भी एक बॉडी गार्ड है इसको भी मैंने एक तम मस्त मार्केट डाउन कर दिया दोनों के दोनों को और यहां पर एक भाई सब्ची हो रहे हैं चल नहीं कर यहां से कहां पर ध्यान है भाई तेरा सुनाइपर लेखे वेट वेट वे सब इसमें करंट था क्या एक सिगिंड तो गैस देखो अभी ना मुझे सोच समझ के यहां से धीरे धीरे आगे बढ़ना होगा शायद से बाहर निकलने का जो सीक्रेट रास्ता है ना वो यही है फिलाल सामने की तरफ में भी एक बंदा था मैंने से डाउन कर दिया है यहां पर तो कोई भी बाहर निकलने का रास्ता ही नहीं फिलाल मैं गंस ले लेता हूँ पहले ओकी गैस तो अभी ना फिलाल मैंने यहां से यह शॉट गन ले लिया है और फटा फटा से नहीं मैं धीरे धीरे यहां से आगे बढ़ता हूँ मेरे पास चार से पांच अलग-अलग है shotgun है SMG है assault SMG है बट मेरे पास उनके अंदर बिल्कुल भी ammo नहीं है फिलाल यहां पर धेड़ सारा पैसा और धेड़ सारा से बाहर निकलना होगा क्योंकि हो सकता है कि बाहर और भी बॉडिगार्ट्स हो और यह मैं किस जगह पर हूँ हेलो यह अपने लॉस सेंटो सी तो है मुझे लग लेकरना आ गए हो ओ भाई साब यह देख रहे हूं कैसी से सिक्रेट जगह में उन्हें मुझे बंद कर रहा था और अभी इस चका से मुझे याद आया यार यह तो मेनी मद्राजों का घरी है ना ठीक है अभी हमें कोई भी दिक्कत नहीं है यहां पर जो CCTV है ना मैं इसे बंद कर देता हूं वो सामने और बंदे आगए वेट यार अभी हम लोग बहुत गंदी तरह पर सकते हैं मेरे पास पुलेट्स भी नहीं है यार जादा अपनी गंद में इसको मैंने मार दिया है यहां पर से जल्दी से गाइस मैं आसे ना आगे बढ़ता हूं वरना बहुत बड़ी गरबर जाहेगी लेट्स को इसको भाई पीछे के तरफ में तो काफी सारे बोडी गार्ट्स हैं यहां पर अपने के लिए ची होगी अजोल ट्रैफल जो की ओटो पे चले पर अपने पास है तो पर उसके अंदर आमों नहीं है फिलाल हां जितने मैंने थे ओल्मोस्ट हमने सबको मार के डाउन कर दिया है स्नाइपर है मेरे पास स्नाइपर इस बंदे के लगेगी ना तो माच आई आ जड़ी से इस काड़ी में बैढता हूं और फट वट फट मैं से निकलता हूं भाइब बहुत ज़ादा गलत हालत हो चुकि है मेरे गाडी स्टाट ओचिया है और बीस अगरे गाडी स्टाट पर अश्चिया है और मुझे इन लोगों ने उपर आना भूट나 कर दिया वी हु बारी शूरी है न भाई यहां पर बहुत जादे गलसी निकल यहां से अपनी गाड़ी भी इसलिप मारेगी जो कि यार अपने लिए काफी जादा बुरी बात है बट एक सेकिंड यह वाला रस्ता तो इन लोगों ने बंद कर रहा है पूरा ही रुक जाओ मुझे यहां से भी निकलना पड़ेगा भाई दूसरे रस्ते से जाना होगा क्योंकि यहां पर बहुत जादा ही गलसी निरुख है यहां पर भी बंदे है और वेट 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 सोरी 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 मुझे यहां से एक मिनट रुक जाओ यहाँ से मेरी गाड़ी बहार निकल जागी बाई बाई निकल गया मैं इतनी तक भी सिक्योरिटी इन्हों ने लगा रहा की थी फिर भी मैं यहाँ से बच के जा चुका हूँ बठा यार बहुत जादा ही कला सीन है भी तो मुझे बहुत तेज अपनी गाड़ी यहां से भगानी पड़ेगी सबसे पहले मैं काम करता हूँ और ट्रैवर को कॉल कर देता हूँ क्योंकि भी सिचुएशन बहुत जादा खराब है एक वही बंदा है जो इस ताइम पे हमें इस बेकार सिचुएशन से बाहर निकल वा पाएगा ओकी गाईस अभी ना फिलाल मैं अपनी गाड़ी भगाता भगाता काफी जादा दूर आ चकाँ उस जगह से और अभी ना मैंने ट्रैवर को भी कॉल कर दिया है और उसको मैंने अपनी लाइव लोकेशन शेयर कर दिया ताकि वो मुझे जल्दी से जल्दी आके मिले क्योंकि या अभी ना मुझे उसकी हेल्प की बहुत ज़्यादा जरूरत है इस ताइम पर भाई डगगन बोस और एल रूबियो लोस सैंटोस ओपैस के ये कोन है यार ये उन दोनों के और बोडिगार्स है आप गाड़ी में बैटकर आगए है मुझे ना भाई अभी जल्दी से जल्दी याँ से निकलना पड़ेगा काश यार ट्रैवर जल्दी से जल्दी आए और हमसे मिले क्योंकि अभी तो ये सिर्फ मदरासों के बेटे के बोडिगार्स है पर जब यहाँ पर एहल रूबियो के और डगण बोस के बोडिगार्ड हैंगे तो त्यार बहुत ही ज़्यादा गलत सीन हो जाएगा फिलाल हाँ अभी मैं अपनी गाड़ी को लेकर ना किसी पतली सी सीक्रेट गली में आ गया हूँ पर ये जो बाहर निकलने का रस्ता है ये शायद से वही पर चाता है और काश यार वो लोग ना यहां से चले गए हो इस तरफ में एक रास्ता और चा रहा है फटा फट से ना मैं अपनी गाड़ी जो है यहीं से बाहर निकाल लेता हूँ अब फटा फट से यहां से हम लोग निकलते हैं और एक सेकिन ये लोग तो मेरे से पहले यहां पर पहुचे हुए है इनको भाई ये गंदी तरह एक मिनट रुख जाओ ये लोग यहां से निला पाएंगे पत्रियों के बीच में से अपनी गाड़ी निकाल दूगा 5-6 बंदे उनकी गाड़ी में बैठे हूई है मुझे मारने के लिए पतली-पतली गलियों से ज़ादा सही था क्योंकि उनके पास एक बड़ा ट्रक है और वो लोग अगर आएंगे तो मुझे छोड़ने नी वाले किसी भी कीमत पर एक काम करता हूँ यह वाला रस्ता कहीं तो जा रहा है बड़ी अजपर जगा पर ओकेई बाई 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 वेट मेरी गाड़ी एक पत्थर में अड़ चुकी है यहां से तो नी जा पाएगे मुझे अपनी गाड़ी को घुमाना पड़ेगा यहां से अपनी गाड़ी हम लोग मोड़ते है पूर भाई क्या कैसी सी जगह है यार यह थुके ही जा रही है अपनी गाड़ी बार बार से वो लोग अभी भी मेरा पीछा कर रहे हैं मेरी गाड़ी का कोई तो टायर ना जाम हो गया है वो ठंक से घोम ही निया भाई मैं उतर रहाँ इस गाड़ी से ओकी गाईस तो भी ना फिलाल जल्दी से ना हम लोग इस एरिया से बाहर निकलते हैं क्योंकि वो जो उसके बॉड पारी गाड़ी फोर डाली रुख जाओ अभी ना में इस बंदे को डाउन करना पड़ेगा सबसे पहले ओ तेरी भाई यहां पर यह लोग पहुट चुके हैं रुख जाओ और यह भाई वेट यह लोग मेनी मदराजों के बॉड़ी गार्स निया अभी नमेरे को ट्रैवर क बिठारा के भाई उन लोगोंने यहां पे एक मिनट यह सिलेंडर में पूरा फोर डालता हूं यह गया अभी इनकी बैंड बजने वाली है भाई को जादा ही बंदे यहां पर आ रहा गये हैं मुझे तो भाई कवर ले लेके इनसे फाइट करनी होगी वरना बहुत जादा ब यहां लोग बाहर निकलने का रास्ता लग रहा है मेरे को अगर हम लोग यहां की कोई दूसरी एकजिट हो वहां से भाई निकल जाएंगे तो मेरे साब से बहुत जादा बढ़ी हर रहेगा भाई इदर बहुत जादा बंदे आ गया है कोई और बोम पकर नहीं कर रुख जा पिलाल हाँ अभी जल्दी से नगाई से अगे बढ़ते हैं यह एक रास्ता यहां से एक्जिट करने का अगर तेरी नहीं यहां पर भी काफी सारे बंद है वेट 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 इस रास्ते से हम लोग किसी कीमत पर बाहर नी निकल सकते सामने भी बंदा है इसको पर मैंने कोशिश कर रहा है वेट ट्रैवर को हम लोग आगे बढ़ने देते हैं क्योंकि इसका निशाना कुछ जादा तकड़ा है और यह बंदे भी एजिली देख लेता है ओके गाईस तो अभी फिलाल ट्रैवर भी यहां पर आ चुका है और उपर से काफी सारे इनके बॉड़ी ग तो फोर नेन मिल चुकी है और इस चकाप पर तो आगे बंडे में भी काफी जादा डर लग रहा है क्योंकि भाई नीचे काफी जाद ओ तेरी भाई अभी ट्रैवर नीचे लावा में गिरते गिरते बचा बहुत ओ तेरी पीछे बीक बंद है वह सी तक नीचे चला गयता औ भाई राक भी नहीं मिलने दी उसकी हमें दूसरी उसके पीछे वाली साइट से घूम के आगे आना पड़ेगा क्योंकि मेरे साब से यहीं यहां से बाहर निकलने का एकदाँ मस्त रास्ता है यहां पर काफी सारे बंदे हैं फिलाल ट्रैवर भी अपना भाग कर एकदाँ मस सॉरी ट्रैवर था भाई यह अलगी डरा रहा है ठीक है ठीक है ठीक है अभी हम यहां से बाहर निकलते हैं शायद यह रस्ता हमें यहां से बाहर जरूर निकाल देगा कोई अलग रास्ते से क्योंकि यह लोग भी तो किसी दूसरे रास्ते से यहां पर अंदर आने की काफी जबहार है निकलने करें सब्सक्राइब करके किर्द thigh निचे में गाड़ी मलें पाइध करना है यहां निकल सकते हैं भाई कोई तो बंदा बॉम ओकी ट्रैवर ने इनके उपर भाई गिर्नेड मानने स्टार्ट कर दिया है लेट्स को फटा फटा हम लोग सीडियों से नीचे उतरते हैं अभी जल्दी से ना हमें यहां पर इस गाड़ी में बैट कर निकलना होगा क्योंकि भाई अभी यह लोग गली के थुरू मैं यहां से अपनी गाड़ी को निकाल लेता हूँ ताकि कोहिं में देख भी न पाये और हम लोग इस जगह से इजली एसकेप भी कर ले लेट्स को अपनी गाड़ी को मैंने यहां से निकाल दिया है तो ट्रैवर ने ग्रिनेड मार मार के पूरे एरिया ही प बाड़ी में बैठ कर इसके गाउं में पोच चुका हूं और इसने मुझे वोल है कि यहां पर कोई सीक्रेट जगा है जो कि इसे मालूम है वहां पर हम लोग अपना एकदम मस्त छुप सकते हैं और अभी के लिए इन लोगों से बच सकते हैं क्योंकि आर्थे कुछ डग गन ब सब्सक्राइब बंद हुई है और यह जगा पर लाया ट्रावर चुपने के लिए वैसे हां यह जगा यार सची में काफी ज्यादा बढ़िया है आज आज के लिए तो हम लोग अपना यहां पर रुख सकते हैं बाकि एक बारी ना मैं लेस्ट्र को भी कोल करूंगा तो फट हम लोग पहले भी कई बारी आ चुके हैं अपनी गन को ना सबसे वहले हम लोग अंदर रख लेते हैं एकदम फुल स्टाइल में लेस्ट को अभी चलते हैं अंदर हां तो यह जगा गाईस अपनी लेस्टी में काफी ज़धा सेफ है बाकि ट्रावर ने एकदम सही टाइम प जगा भी हमें ट्रावर ने बताई थी क्योंकि काफी टाइम पहले यह जगा ट्रावर का ओफिस हुआ करती थी मतलब काफी ज़धा घटिया चगा है बढ़ा यार अपने काम यह कई बार ही है बाकि यार देखो अभी ना फिलाल ट्रावर यहां पर सो रहा है और यह कुछ जिसने बंदे रखे हुए है जो कि यहां पर कुछ अजीब सा केमिकल बनाते है और उसे बेचते है और उसे ट्रावर अपना पैसा कमाता है वटा यार उसे अभी हमें कोई मतलब नहीं है ट्रावर अपना सो रहा है बट अभी ना मैं इस जगा से जाने वाला हूँ अभी- अभी मुझे सोलोमोन का कॉल आया है और वो हमें लॉस सेंटोस बुला रहा है क्योंकि वो जो मुवी लिबर्टी सिटी से बनकर पूरी एड़िट होके कम्प्लेट होके आनी थी ना गाइस वो आ चुकी है अब मुझे समझ नहीं आ रहा कि मुझे लॉस सेंटोस जाना चाह है देखो अगर जाएंगे तो भी दिक्कत है नहीं जाएंगे तो ओर जाता बड़ी दिक्कत है क्योंकि यार देखो अभी जो अपना शोरूम था ना जो लिबर्टी वाले फ्रेंड को में बाकी बची कुछी पेइमेंट करनी थी उसके बाद यो में उसके पूरे पेपर्स प्रोड्यूसिंग का बिजनस है ना यह हमारे हास्ट से ना जाए तो मैं बस फिल्म ले करना वापिस आ जाओंगा बस मुझे और कोई काम नी करना फिलाल यहां पर एक किसी गाओं के बंदे की गाड़ी खड़ी थी यह मैंने ले लिए काफी जाता खटिया का रहा है बठा लो सेंटोस तक तो पहचाई दे की इतनी भी बेकार निया यार चलनने में ठीक है तो हायार जल्दी से अभी हम लोग निकलते हैं सीधा लो सेंटोस के लिए ऑके गाईस तो अभी ना फिलाल मैं अपनी गाड़ी को लोस सेंटोस की पतली-पतली गलीयों से भगाता हुआ Solomon Richards के office में पहुंचने वाला हूँ बस सामने की तरफ में एक चोड़ा सा road ओर है उसको अगर मैंने पार्क कर लिया ना तो सही रहेगा मतलब यार ऐसा मैं ऐसे लिए कर रहा हूँ कि ताकि कोई भी डगगन बॉस का बंदा ना मुझे देखना ले इदर फिलाल यह थोड़ा सा main road है यहां से जाने की बजाए हम लोग यहां से जाना जादा प्रिफर करेंगे लेट्स को आगे वाले कट से मुझे अपनी गाड़ी को राइट मुरना है और सामने आ चुकी है film city यह उसका main gate है बट इस वाले gate से कोई आता जाता नहीं है बट हम लोग यहां पर आ चुके हैं यहां पर body guards ने sorry security guards ने मुझे देख लिया बट कोई दिक्कत वाली बात नहीं है अब हमें कोई भी खतरा नहीं है बस पीछे पीछे थोड़ा सा डर था वैसे भी यार कौन सा पूरे ही शहर में वो चक्कर लगा रहे होंगे चारो तरफ फिलाल हां अपनी गाड़ी को ने मैं इधर अराम से पार्क कर देता हूँ साइड में और अभी जल्दी से चलते हैं सोलो मोन के ओफिस में अपनी फिल्म लेने के लिए और किसी और ठेटर में जाकर मूवी देख लेंगे बाकि हाँ माइकल की फैमिली को मैंने अरभी कॉल करने की कोशिश करी बट कोई भी कॉल नहीं उठा रहा है रुक जाओ दूसरी वाली साइड से चलता हूँ डारेक्टली हम लोग लिफ्ट से उपर चलेंगे सॉलो मौन के पास ओके गाइस यह यहां पर क्या कर रहा भाई तो हमने जब इससे मुवी खरीद ली तो इसका यहां पर रोने का भी कोई मतलब नहीं है भाई यहां पर क्या करने आया है पहले उसने में मुवी नी दी भाई देखो अब हमने इसके लिए गाड़ी चोरी करके से गाड़ी दे दी तो वो मुवी अब हमारी हो चुकी है सोलो मैन उसका डिरेक्टर है तो इसका यहां पर होने कोई मतलब नहीं है यार यह कुछ और ही तगड़ा प्लान करके बैठा हुए यार यह स्काम कर रहा है वहार साथ कोई तो बहुत तकड़ा स्काम कर रहा है सबस्काम कर दूब एक कर रहाम है यह सका डिर दुबशका है तो फिर्ट प्रण। मॉर्चर्ण ट्रेट्ड़ में थाझ उने थाकर भी है वही फिल्म है जर यह झाल बाहिए जर्मन माली नामस्टे में यह क्विए विल्यूनग अजर्छर्ण my plane leaves in 25 minutes can't we do something at least let me finish the picture then close the place down I am afraid our timetable doesn't allow for that are we taking a film and we are going like this? where the hell is she going with that movie? she is taking the only copy off shore somewhere nice and discreet in 25 minutes is her flight Michael can you do something? no he can't do anything pal it's an inevitability what is this scene? my wife got screwed by a yogi and now I am getting screwed by a yogi fuck that I am a producer brother he has worked with us after he has made his assistant he has made a plan with his assistant he has run away from our movie and now we have to go to the airport let's go a nice car is standing here wait now we have to go to the airport we have to go to the airport and he has also gone to the airport I am going to go to the airport I am going to go to the airport because if he is sitting in flight then he will go to the airport then he will go to the airport ok Davin is calling what is this? what is this? don't do this slink think she has got a police escort she is on the way to my personal hangar security at the airport work for me I just want to get the film back police wait go away cut her phone we don't have to talk now let's go ahead let's focus on my driving because if I am here a little bit then it will be very big and he will get out of our hands this road this road will go to the airport I will go to the airport and move straight and move straight just like he is so fast he is running the car I mean I am so fast I am so fast but I am not able to get it to the airport go to the airport then I am going to go here right let's go I am not going to go wrong because we are going to go so far the driver is going to the airport the car is going to the airport and I am going to go I am going to go I am going to go to the airport I am going to go to the airport wait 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 stop stop here no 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 अब भाई यह मरवाएगी भाई यह इसने एक और गाड़ी का बहुत तगड़ एक्सिरेंट करवा दिया है से रोकना पड़ेगा यह लेफ्ट जा रहे हैं वे ओ तेरी पैसकी इस पंदे को सने टक्कर मारी विचारा नीच आके गिरा और मेरी गाड़ी में आके बिढ़ गया और अभी मुझे कोई आइडिया निया उसकी गाड़ी कहां पर गया भाई एक और प्लेन जला दिया कैसने आ यह ओली गाड़ी कई पुलिस की वाली गाड़ी भी गई और इसकी गाड़ी बच गी यह बठाए इसको में मरने भी नहीं देना इसमें वह फिल्म लेनी जो कि इसके पास है भाई उसके लिए भाई क्या कहां अदराजौ से हम लोग इतनी देर तक बिट लिए भाई नहीं वो फिल्म मुझे अभी अभी के बीचे ही है सामने से एक फ्लाइट ओर आ रही है वेट रुक जाओ अभी रुक जाओ रुक जाओ जाओ यह लोग तो गए भाई एक और पुलिस वाला मर चुका भाई यह रेसर थी का मोली पिछले जनम में क्या ही गाड़ी चला रही है वेट यहां से उसने प्नी गाड़ी को लफ मोड़ है लेट्सको हम लोग पनी गाड़ी को यहां से लेफ मोड़ते हैं अब कहां बचके जाएगी आगे रस्ता बंद त को फिल मार निया उसे मार निया इसे जिंदा पकड़ें गए यह ब्लेए जिंदा पकड़ेंसे एक सकिंड्ड लून इसका प्लेइन स्टार्ट होगा था उसके फैंने से पकड़के खीच के बहार फैक और पूरी के पूरी जगह पर को नहीं कुछ नहीं कुरी पूलोंगा वेट अपनी फिल्म यहां पर पड़िया है और पुलिस वाले पीछे पढ़ गए बहुत गंदी तरह वेट इसको भी मैं जल्दी से मारता हूं मुझे यहां से निकलना पड़ेगा भाई अभी जल्दी से जल्दी एक मिनट सामने प्लेन है पर अगर पुलिस वालों ने भाई पुलिस वालों को बहुत गंदी तरह मारने वाला हूं मैं चाहा हूं तो इस प्लेन को लेकर उड़ब के यहां से निकल सकता हूं बट नहीं यार मुझे ना पहले सोलो मोन के पास पहुचना होगा वह जाता इंपोर्टेंट है लट्स को उत्तिरी सामने से पांच पुलिस कुलिस वाले आरे हैं ने कार निकल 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 भाली मारने और चार फुलीस वालों के आगे शेंटर कर लिया क्योंकि यहां से भागे हम लोग क्या ही कर लेंगे मैंने अपने सारे के सारे वैपन्स भी ने दे दिये हैं और अभी मैं खुद ही इन लोगों की गाड़ी में बैठने के लिए जा रहा हूँ ले चलो भाई प्रिजन क्योंकि अगर हम लोग वो फिल्म लेके आँ से भागते हैं और अभी वैसे भी अपने पीछे टगन बॉस और सबी लोग हमें मारने के पीछे पड़े हुए है मेनी मदराजू भी मारना चाहता है अपना लिबर्टी वाला फ्रेंड भी अभी अभी हमें नहीं छोड़ेगा सिर्फ उस बिल्डिंग अटाक की वजह से मैं खुद ही आके भाई गाड़ी में बैठ गया हूँ और अभी पुलिस ऑफिसर भी जो अपना गाड़ी में बैठने के लिए जा चुका है ले चलो भाई तो ओकी गाई सबीना फिलाल की भाई सब जी भी अपनी गाड़ी घुमा के ले आए हैं अभी ये लोग मुझे लेकर जाने वाले हैं सैन अंड्रियास के प्रिजन में कोई दिखत की बात नहीं हम लोग शायद से वही पर ही सेफ रहेंगे ठीक रहेंगे बढ़ा मुझे काफी जदा दुख हो रहा है यार माइकल के फैमिली के लिए यार हमने इतना कुछ करा और वो लोग वापिस मिलने आ रहे थे बट फिर से एक पहुत कल़ सीन होगा है बट अच्छी बात है कि उन्हें शायद से इस सीन के बारे में कुछ नहीं मालूम कहीं ऐसा थो नहीं कि जो मेनी मदराजों के बॉड़ी गार्ड्स थे उन्होंने उन्हें भी बाद में किड्नैप कर लिया हो नहीं आ रहा है सन नहीं करेगा वो जहां तक मुझे लगता है बाकी हाँ अभी आप लोग यह देख पारे हैं उन्हें मुझे कैसे गाड़ी में बिठा रहा है चार-चार पुलिस ऑफिसर मेरे साथ मेरी गाड़ी में बैठे वे हैं सोरी तीन पुलिस ऑफिसर बाकी एक इनका जो पूरा ट्रक है वो आगे चल रहा है और एक ट्रक मेरे पीछे-पीछे चल रहा है वैसे भी मैं भागने नहीं वाला तो ओके गाइस अभी ना फिलाल हम लोग पहुचने वाले हैं प्रिजन में और अभी मुझे कोई आइडिया नहीं कि मैं कितने टाइम तक इस चार दिवारी में बंद रहने वाला हूँ चलो कोई नहीं जो भी हो हम लोग यहां पर एटलीस सेफ तो रह पाएंगे और जब माहूल एकदम ठीक हो जाएगा ठंडा पड़ जाएगा ना उसके बाद ही हम लोग यहां से बाहर निकलेंगे और इन पुलिस वालों को देखो कैसे चला रहे हैं गाड़ी इससे बड़िया तो मेरे कूट ड्राइब करने देते बढ़ा यार जो भी हो यह बिलकुल भी मजाक का टाइम नहीं है काश यार बस यह बात लेस्टर को पता चलगी होती है कि इस टाइम पर हम लोग प्रिजन पहुत चुके है ताकि in future अगर हमें बाहर निकलना हो तो किसी ना किसी तरीके से हम उसे contact कर पाए और वो हमें निकाल पाए बढ़ा जो भी है ठीक है लेस्टर थोड़ डाइम में पता करी लेगा क्योंकि मुझे पूरा मीद है लेस्टर बे फिलाल अभी police officer वहाँ पर अपनी गाड़ी से बाहर निकल चुके है और वो अभी मुझे आ रहा है पकड़ने के लिए ठीक है officer तरको मुझे पकड़ने आने के लिए कुई जरूत नहीं है मैं खुदी अभी जेल में जाना चाहता हूं कोई टेंशन वाली बात है नहीं लो सर मैं लो बहार आ रहूं मैं खुदी बहार आ रहूं ठीक है अभी को मुवी प्रोड्यूस होगी पर यह पता नहीं क्या ही हो गया है विलाला भी हमारा नाम लिखा जाएगा और भी पता चलेगा कि इतने टाइम की जेल हमें यह पर होने वाली है तो की गाईज आर आज किस वाली वीडियो में इतना ही अगर आपको यह वाली वीडियो ची लग सकते हो तो चलो गाईज आज किस वाली वीडियो में इतना ही मिलते हैं अगरी वीडियो में गुट बाई